नमस्कार। आदर्श विद्या मंदिर कोलिया की ऑनलाइन कक्षा में आपका हार्दिक अभिनंदन। आज हम सातवें पाठ संकल्प सिद्धिदायक के बारे में बातचीत प्रारंभ कर रहे हैं। पर्वत की पुत्री पार्वती और माता मैना की पुत्री पार्वती भगवान शंकर को यह पति के रूप में प्राप्त करना चाहती है। इसके लिए वह क्या क्या अपनी माता से बात कर रही है और अपनी सहेली के साथ तपस्या करने के लिए जा रही है और भगवान शंकर उसको किसी ब्रह्मचारी के रूप में मिलते हैं। इस प्रकार का ये पाठ है। आइए इस पाठ के बारे में जानें। पार्वती शिवम पति रूपेण अवांछत। पार्वती शिव को पति के रूप में चाहती थी। एतदर्थम सा तपस्यां कर्तुम ऐच्छत। इसके लिए वह तपस्या करना चाहती थी या उसने तपस्या करना चाहा। सा स्वकीयं मनोरथम मात्रे न्यवेदयत। उसने अपना मनोरथ या अपनी मन की बात माता से निवेदन की या माता से निवेदन किया। तत्श्रुत्वा माता मैना चिंताकुला अभवत्। वह सुनकर माता मैना व्याकुल हो गई या चिंतित हो गई। ये ऊपर की दो लाइनें वही है। मैना क्या बोल रही है? वत्से मनीषिता देवताः गृहे एव सन्ति। हे पुत्री, मन को चाहने वाले देवता घर पर ही हैं। तपः कठिनम भवति। तपस्या बहुत कठिन होती है या तप बहुत कठिन होता है। तव शरीरम सुकोमलम वर्तते। और तुम्हारा शरीर कोमल है। गृहे एव वस। घर पर ही रहो। अत्रैव तवाभिलाषः सफलः भविष्यति। यहीं पर तुम्हारा मनोरथ सफल हो जाएगा या तुम्हारी अभिलाषा, मन की इच्छा सफल हो जाएगी। तो पार्वती क्या कर रही है? अम्ब है तादृश अभिलाष तो तपसा एव पूर्ण भविष्यति। अरे माताजी, वैसी अभिलाषा तो तपस्या से ही पूर्ण होगी, अन्यथा तादृशम पतिम कथम प्राप्स्यामि। वरना वैसा पति कैसे प्राप्त करूंगी? अहम तपः एव चरिष्यामि इति मम संकल्प है। मैं तपस्या ही करूंगी, यही मेरा संकल्प है।
तो मैना कह रही है, पुत्री त्वमेव मे जीवनाभिलाष है। अरे बेटी, तुम ही मेरे जीवन की अभिलाषा हो। पार्वती, सत्यम, सत्य है, परम मम मनः लक्ष्यं प्राप्तुम आकुलितं वर्तते। लेकिन मेरा मन लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए व्याकुल है। ध्यान दीजिए, यहाँ पर प्राप्तुम शब्द लिखा हुआ है, तुमुन प्रत्यय का प्रयोग किया गया है। सिद्धिं प्राप्य पुनः तवैव शरणम आगमिष्यामि। सिद्धि प्राप्त करके दोबारा तुम्हारी ही शरण में आ जाऊंगी। अद्यैव विजयया साकं गौरी शिखरं गच्छामि। आज ही विजया के साथ गौरी शिखर जा रही हूँ। विजयया साकम, साकम शब्द के योग में तृतीया विभक्ति का प्रयोग किया गया है। विजयया, विजया शब्द की तृतीया विभक्ति एक वचन है, विजयया। ततः पार्वती निष्क्रामति, बाद में पार्वती निकल जाती है। पार्वती मनसा वचसा कर्मणा च तपः एव तपति स्म। पार्वती मन, वचन और कर्म से तपस्या कर रही थी। कदाचित रात्रौ स्थंडिले, कदाचित शिलायां स्वपिति स्म। कभी रात को स्थंडिले यानी धरती पर और कभी शिला पर सोती थी। एकदा विजया अवदत्, एक बार विजया बोली, क्या बोल रही है देखिए। विजया, सखी तपः प्रभावात् हिंस्रपशवोऽपि तव सखाये जाताः। हे सहेली, तपस्या के प्रभाव से हिंसक पशु भी तुम्हारे मित्र बन गए हैं। पंचाग्नि व्रतमपि त्वम अतपः। पंचाग्नि व्रत को भी तुमने तपस्या की है या तपा है। पुनरपि तव अभिलाषः न पूर्ण अभवत्। फिर भी तुम्हारी अभिलाषा पूर्ण नहीं हुई। तो पार्वती कह रही है, अयि विजये, अरे विजया, किम न जानासि, क्या तुम नहीं जानती हो? मनस्वी कदापि धैर्यं न परित्यजति। मनस्वी व्यक्ति कभी भी धैर्य को नहीं छोड़ता। अपि च मनोरथानाम अगति नास्ति। फिर मनोरथ की दुर्गति भी तो नहीं है, मनोरथ तो सफल ही होगा, असफल तो नहीं हो सकता।
अगति यानी न गति, नए तत्पुरुष समास का प्रयोग किया गया है। मनोरथों की न गति, नहीं होने वाली गति भी तो नहीं है, एक ही बात है। विजया त्वं वेदम अधीतवती, तुमने वेदों का अध्ययन किया। यज्ञम संपादितवती, यज्ञ संपादित किया। तपः कारणात् जगति तव प्रसिद्धि, तपस्या के कारण संसार में तुम्हारी प्रसिद्धि हो गई है। अपर्णा इति नामना अपि त्वं प्रतिथा, अपर्णा इस नाम से भी तुम प्रसिद्ध हो गई हो। पुनरपि तपसः फलम नैव दृश्यते, फिर भी तपस्या का फल नहीं दिखाई दे रहा है। तपसः तपसो तपसाम षष्ठी विभक्ति है। यह तपस शब्द षष्ठी विभक्ति का एक वचन है। पार्वती बोल रही है, अयि आतुर हृदय, अरे आतुर हृदय वाली, कथम त्वम चिंतिता, तुम कैसे चिंतित हो गई हो। इस प्रकार की ये बात कर रही थी। नेपथ्य ने पर्दे के पीछे से कोई बोल रहा है, अयि भो, अरे अरे, अहम आश्रम वटुः, मैं आश्रम का ब्रह्मचारी हूँ। जलम वांछामि, पानी चाहता हूँ। ससंभ्रमम, अचंभे के साथ। विजये पश्य को अपि वटु आगतोस्ति, अरे विजया देखो कोई कोई भी ब्रह्मचारी आया हुआ है। विजया झटिति अगच्छत, विजया तत्काल निकल जाती है या चली गई। सहसैव वटुरूपधारी शिव तत्र प्राविशत, और अचानक ही ब्रह्मचारी का रूप धारण किए हुए शिव वहां पर प्रवेश करते हैं या शिव ने वहां प्रवेश किया। विजया वटोः स्वागतम ते, अरे ब्रह्मचारी आपका स्वागत है या तुम्हारा स्वागत है, ते यानी तुम्हारा ही है। उपविशतु भवान, आप बैठिए। इयं मे सखी पार्वती, यह मेरी सहेली पार्वती है। शिवम प्राप्तुम अत्र तपः करोति, शिव को प्राप्त करने के लिए तपस्या कर रही है। वटु, हे तपस्विनी, अरे तपस्विनी, किम क्रियार्थम पूजोपकरणम वर्तते, किस क्रिया के लिए, किस कार्य के लिए, किस सिद्धि के लिए पूजा के उपकरण रखे हुए हैं। स्नानार्थम जलम सुलभम, स्नान के लिए जल सुलभ है। भोजनार्थम फलम वर्तते, भोजन के लिए फल हैं।
त्वं तु जानासि एव शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम। तुम तो जानती ही हो कि यह शरीर ही धर्म का साधन है। पार्वती तूष्णीं तिष्ठति। पार्वती चुप बैठी रहती है। वटु, हे तपस्विनी, किमर्थम तपः तपसी? शिवाय। हे तपस्विनी, किसके लिए तपस्या कर रही हो? शिव के लिए। पार्वती पुनः तूष्णीं तिष्ठति। विजया आकुली भूई। विजया व्याकुल होकर के हाँ, आम यानी हाँ, तस्मै एव तपः तपति, उसी के लिए तपस्या कर रही है। वटुरूपधारी शिव सहसैव उच्चै उपहसति। ब्रह्मचारी रूप धारण किए हुए शंकर जोर से, अचानक जोर से हंसते हैं। वटु, अयि पार्वती, अरे पार्वती, सत्यमेव त्वं शिवं पतिम इच्छसि। सत्य ही तुम शिव को पति चाहती हो। उपहसन, हंसते हुए, नामना शिव, नाम से शिव है, अन्यथा अशिव है, वरना अशिव है। श्मशाने वसति, शमशान में रहता है। यस्य त्रीणि नेत्राणि, जिसके तीन नेत्र हैं। वसनम व्याघ्र चर्म अंगरागः चिताभस्म परिजनाश्च भूतगणा। कपड़े व्याघ के, व्याघ्र के चर्म के मतलब चिता की खाल के, अंगराग चिता भस्म लेपन करने के लिए शमशान की लाश की राख भस्मी और परिवार के लोग भूतगण। किम तमेव शिवम पतिम इच्छसि, क्या उसी शिव को ही पति चाहती हो? पार्वती क्रुद्धा सती, पार्वती क्रोधित होकर के क्या बोल रही है? अरे वाचाल, अरे बड़ बोले, बड़ बोला मतलब ज्यादा बोलने वाला, अफसर दूर हटो। जगती न कोपि शिवस्य यथार्थम स्वरूपम जानाति। संसार में कोई भी शिव के यथार्थ असली रूप को नहीं जानता है। यथा त्वमसि तथैव वदसि, जैसे तुम हो वैसे ही बोलते हो। विजयाम प्रति, विजया की तरफ देखकर, सखी अरे सहेली, चल यानी चलो। ये निंदाम करोति स तु पाप भाग भवति, जो निंदा करता है वह तो पाप का भागी होता ही है। ये शृणोति सो अपि पाप भाग भवति, जो सुनता है वह भी पाप का भागी ही होता है। पार्वती द्रुत गत्या निष्क्रामति, पार्वती तेज गति से निकल जाती है। तदैव पृष्ठतः वटो रूपम परित्यज्य शिवः तस्याः हस्तं गृह्णाति। उसी समय पीछे से ब्रह्मचारी रूप को त्याग कर शिव उसके हाथ को पकड़ लेते हैं। पार्वती लज्जया कंपते, पार्वती लज्जा से कंपन करने लग जाती है। तो शिव क्या करें? पार्वती प्रीतो प्रीतोस्मि तव संकल्पेन, हे पार्वती तुम्हारे संकल्प से प्रसन्न हूँ। अद्य प्रभृति अहम तव तपोभि कृतदासोऽस्मि, आज से मैं तुम्हारी तपस्या से तुम्हारा दास बन गया। विनतानना पार्वती विहस्ति, विनतानना यानी विनत आनन, आनन यानी मुंह, विनत यानी झुका हुआ, झुके हुए मुंह से पार्वती हंसने लग जाती है। इस प्रकार का ये पाठ है। इस पाठ के हमको शब्दार्थ शब्दार्थ एक बार पूरे करने हैं और अगले वीडियो में मैं इस पाठ के प्रश्नोत्तर बताऊंगा। ये उच्चारण वाला है, इसमें है अभवत, अकथयत, अगच्छत, न्यवेदयत, अपूजयत, स्वपीति, तपति, प्राविशत, अवदत, वदति स्म, वसति स्म, रक्षति स्म, वदति, चरति स्म, करोति स्म, गच्छति स्म, अकरोत्, पठति स्म। इसमें का प्रयोग किया गया है जहाँ पर भूतकाल के लिए है। और यह प्रश्न उत्तर दूसरे से आगे अगले वीडियो में डाले जाएंगे। धन्यवाद।